किया है तो दबा दीजिए बटन। देखिए यहाँ पर सब्सक्राइब का लाल बटन है ताकि आपको नई video की सूचना मिलती रहे। आइए आज जिस स्टॉक, जिस कंपनी के बारे में बात करेंगे उसका नाम है marico ltd। एक fmcg की ज़बरदस्त कंपनी है। तो बहुत सारी चीज़ें जानने से पहले एक छोटी सी चीज़ हम जान लेते हैं कंपनी के बारे में, क्योंकि बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा, जबकि उनके प्रोडक्ट्स उनके घरों में ज़रूर उपलब्ध होंगे। तो मैं बताना चाहूँगा आज का पहले प्राइस क्या है। मई सात मई 2019 बारह बज के ग्यारह मिनट पे और तीन सौ तिरसठ रुपये पे ट्रेड कर रहा है और तेईस रुपये की अपसाइड है बीएसई पे। लो था इसका साल का दो सौ बयासी रुपये और तीन सौ छियानवे रुपये इसका हाई था, तो छियानवे के काफ़ी करीब पहुंचने वाला है। और यहाँ पे हम चार्ट पे आते हैं तो प्रतिवर्ष ये दो बार डिविडेंड पे करता है, तो साल में दो बार आपको टैक्स फ्री डिविडेंड आपके सीधे खाते में जाता है। और ये देखिए यहाँ पे 2015 में वन इस टू वन का बोनस दिया था, मतलब अगर आपके पास एक शेयर था दो हो गए, सौ शेयर थे तो दो सौ हो गए। और लगातार इसने हर साल दो बार डिविडेंड पे किया है, एक इंटरिम डिविडेंड और एक फाइनल डिविडेंड। तो कंपनी में हम विजिट करते हैं, देखिए emerging business striving to make a difference, कहाँ कहाँ ये अपने व्यापार, अपने अपने प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट करती है। South Africa, Egypt, Middle East, Malaysia, India, Vietnam, Bangladesh. Brief पढ़ देता हूँ। Marico Ltd is one of India's leading consumer products companies operating in the beauty and wellness space. Empowered with freedom and opportunity, we work to make a difference to the lives of all our stakeholders, members, associates, consumers, investors, and the society at large. Currently present in 25 countries, 25 देशों में ये across emerging markets of Asia and Africa. Marico has nurtured multiple brands in the categories of hair care, skin care, edible oils, health foods, male grooming and fabric care. Marico's India business markets household brands such as Parachute, Parachute Advanced, Saffola, Hair and Care, Nihar, Nihar Naturals, Livon, Setwet, Medicare and Revive, among others, that added add value to the life of one in every three Indians. The international businesses offers unique brands such as Parachute, Hair Code, uh, Flancy, Cavite, Hercules, Hercules, Black Chip, S Plus, Code. तो ये मैं स्किप करना चाहूँगा, बहुत सारे ऐसे ब्रांड्स हैं जो अब्रॉड में बिकते हैं। That are the localized fulfill lifestyle needs of our international consumers, charting an annual turnover of 63 billion.
Across our portfolio, Marico's sustainable growth story rests on empowering work culture that encourage our members to take complete ownership and make a difference to the entire businesses ecosystems. Brand पे एक नज़र हम देख लेते हैं मैरिको। देखिए, कंपनी, किसी कंपनी के स्टॉक लेने से पहले उसके प्रोडक्ट के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है और किस क्वालिटी कंपनी है एज़ पर मैनेजमेंट वो भी देखना बहुत ज़रूरी मैं दिखाऊंगा। ट्रू रूट्स, काया यूथ, सारा सेक्सी रहो, ये तो सारे बहुत सारे आप एड्स देखते ही हैं। पैराशूट, क्रीमी ऑयल, स्टूडियो सिटवेट, ये सब टीवी पे एड्स आते हैं। इतने ब्रांड एम्बेसडर्स हैं सारे ये जो प्रोडक्ट्स हैं जो मैंने पढ़े अभी ऊपर। फाइनली इनका Q4 यानी फाइनेंशियल ईयर 2019 के रिजल्ट्स अनाउंस हो चुके हैं, आ चुके हैं, तो मैं देख लेते हैं। हाँ, मार्केट कैप है सैंतालीस हज़ार तेरह करोड़ की, ई पी एस है एट पॉइंट सिक्स सिक्स की, कंसोलिडेटेड हम देख रहे हैं, पी ई है फोर्टी टू पॉइंट जीरो सिक्स की, बुक वैल्यू है ट्वेंटी एट पॉइंट फोर फाइव की, प्राइस टू बुक है ट्वेल्व पॉइंट एट जीरो की, इंडस्ट्री पी है फिफ्टी सिक्स है, तो इंडस्ट्री पी से काफ़ी कम पे ट्रेड कर, that's very good thing. Deliverable है sixty seven point eight two percent, delivery भी ज़बरदस्त है और फेस वैल्यू एक की है। हम माफ़ करिएगा, अभी थोड़ा समय लग रहा है, अभी हम फाइनेंशियल पर चलते हैं। हाँ, <clears throat> यहाँ पे देखिए मार्च नाइनटीन क्यू फोर के रिजल्ट्स आ चुके हैं। तो नेट सेल्स जहां जून अठारह में दो हज़ार छब्बीस करोड़ की थी, वहीं सितंबर अठारह में अठारह सौ छत्तीस की रह गई, कम हो गई। और दिसंबर अठारह में, अ, क्यू थ्री में रह गई अठारह सौ साठ की और मार्च उन्नीस में सोलह सौ नौ की, जो कि गिरावट है, है ना, <clears throat> सॉरी डाउन साइड है। और वहीं नेट प्रॉफिट में डायरेक्ट हम जंप करते हैं नेट प्रॉफिट में, जून अठारह में थी ढा-, अ, दो सौ उनसठ करोड़ की और सितंबर अठारह में रह गई दो सौ सत्रह करोड़ की और दिसंबर अठारह में ढाई सौ करोड़ के आसपास दो सौ इक्यावन करोड़ की और मार्च उन्नीस में देखिए चार सौ छः करोड़ के सीधे ज़बरदस्त जंप है। तो नेट प्रॉफिट बहुत ज़बरदस्त इनके आए हुए हैं। और जहां बैलेंस शीट पर कर्जा है तो कर्जा बिल्कुल ना के बराबर, ये हो सकता है कि ट्रेडिंग कर्ज भी हो सकता है कि जो माल, अ, लिया गया है तो उसका भी पैसा देना रहा हो तो बैलेंस शीट पे ये शो कर देते हैं। और चलिए हम दूसरी साइड पे देख लेते हैं। देखिए एक्सेलेंट क्वालिटी कंपनी है, सेल्स ग्रोथ है इसकी एट पॉइंट नाइन टू परसेंट की, ई बी I T growth है ट्वेल्व पॉइंट सिक्स नाइन की और आर ओ सी ई है रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय five fifty four point seven three percent की, आर ओ ई कितना ज़बरदस्त twenty nine point eight one percent के। और ये अपनी पीयर कंपनीज में फिफ्थ नंबर पे यहाँ पे शो हो रही है।
वैल्यूएशन थोड़े से एक्सपेंसिव दिखा रहे हैं, तो अभी ये फेयर पे ट्रेड कर रहा था, आज ही इसमें कम से कम चौबीस रुपये की जंप हुई है। तो नो डाउट एक ज़बरदस्त कंपनी है और मेरे विचार से निवेशकों को थोड़े-थोड़े करके इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। जिनको ये पसंद है स्टॉक, जिसको ये कंपनी पसंद है, तो ज़रूर इसमें इन्वेस्ट करें। अगर और नीचे के लेवल पे किसी कारणवश मिलता है तो, तो सोने पे सुहागा है। फाइनेंशियल ट्रेंड पॉजिटिव है और स्कोर है ट्वेल्व। और शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं। प्रमोटर्स के पास है 59.71% की और एक भी शेयर इनके गिरवी नहीं है। म्यूचुअल फंड्स की स्कीम 26 और 578 एफ आई आईज हैं, 26.56% की इनकी होल्डिंग ज़बरदस्त और इंडिविजुअल खुदरा ग्राहक बहुत ही कम है 3.74% की। और देखिए डिविडेंड इन्होंने दिया था, यहाँ पे डिविडेंड यील्ड, हाँ डिविडेंड पेइंग स्टॉक है, 2019 में भी पे कर चुके हैं। यस, आइए हम एक बार रिटर्न भी दिखा देते हैं। देखिए 10 सालों में इन्होंने करीब 1000% के आसपास का रिटर्न दिया है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। और 5 सालों में 216% का, 4 सालों में 97% का, 3 इयर्स में 48% की रिटर्न्स हैं, 2 इयर्स में 19.43% के रिटर्न है, 1 ईयर में 13.89% के रिटर्न है। ईयर टिल डेट में करीब 2.5% के आसपास नेगेटिव में है, लेकिन 6 मंथ में अगेन 7.32% के रिटर्न है। 3 मंथ्स में सवा परसेंट की नेगेटिव में, लेकिन 1 मंथ में 2.23% के और 1 डे में 7.21%। आज इसमें भारी जंप है क्योंकि नेट प्रॉफिट कंपनी के काफ़ी अच्छे आए हैं। <coughs> वेरी सॉरी। और तो फ्रेंड्स बस यही कहना चाह रहा था, यही दिखा बताना था आपको एक जानकारी कि इनके रिजल्ट्स आ गए हैं और कैसी कंपनी, प्रोडक्ट्स भी आपने देखे। तो मुझे तो एक नज़र में बहुत अच्छी कंपनी लगती है। मैंने पहले भी शायद एक video बनाया और रिकमेंडेशंस दिया था कि अगर हम लंबे long term point of view से अगर हम इस कंपनी को कंसीडर करते हैं तो काफ़ी अच्छा रिटर्न बना के दे सकती है। इनके प्रोडक्ट्स बहुत अच्छे हैं, हमेशा बिकते रहेंगे, प्रॉफिट आता रहेगा। और तो चलिए आज मैं यही video वाइंड अप करता हूँ। और फ्रेंड्स एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि अगर आप कोई भी स्टॉक लेना या बेचना चाहें तो ज़रूर अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से मशवरा कर लें, आप खुद की सूझबूझ से आप लें। हमारा काम था इन्फॉर्मेशन देना, एक एजुकेशनल पर्पज़ से बताना। Thank you for watching this video.